अगर मैं गलत कह रहा हूं तो बताइएगा कि मजदूर को राजनीति के लिए नहीं बल्कि राजनीति को मजदूर हितों में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इस वीडियो में Yogi Adityanath वर्सेस Priyanka Gandhi Vadra की जो कंट्रोवर्सी है उसको डिकोड करूंगा, सरल भाषा में समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपसे मैं खफा इसीलिए हूं, आप व्यूज तो मुझे देते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन दबाना भूल जाते हैं, जिसकी कीमत मुझे और आपको भरनी पड़ रही है। डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, लेकिन उससे पहले ये वाला विश्लेषण देख लीजिए, फिर आगे चल के बात करेंगे डिटेल में। चलिए शुरू करते हैं शो राइट न्यूज एनालिसिस। अपने राज्य में अगर मजदूर काम करे तो वो मजदूर कहलाता है, अगर किसी राज्य में जाकर के काम करे तो वही मजदूर प्रवासी मजदूर बन जाता है। अब अलग-अलग राज्यों में, स्टेट्स में आकर के जो आईआईटी प्रोफेशनल्स होते हैं, जो आईआईएम से पास आउट प्रोफेशनल्स होते हैं, जब वो यूपी जाकर के नौकरी करते हैं, दिल्ली जाकर के नौकरी करते हैं, बेंगलोर में जाकर नौकरी करते हैं, चेन्नई में जाकर के नौकरी करते हैं, तब इनके आगे प्रवासी का तमका नहीं लगता है, बल्कि ये लोग हो जाते हैं व्हाइट कॉलर। देश के किसी भी हिस्से में देखिए, चाहे वो बिहार हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, तेलंगाना हो, झारखंड हो, Uttar Pradesh हो, बंगाल हो, मध्य प्रदेश हो, Rajasthan हो, जहां ये उद्योगपति जाते हैं, जहां ये पूंजीपति जाकर के धंधा करते हैं और कारखाने लगाते हैं, तो और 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 गुजरात से निकल करके पीएम और Uttar Pradesh से निकल करके यूपी के सीएम बन जाते हैं, तो ये लोग प्रवासी नहीं बनते, ये सभी बन जाते हैं राष्ट्रीय। और जो खून पसीने से आपके शहरों को बसाता है, राष्ट्र का, देश का निर्माण करता है, उद्योग में आप काम करने वाले और उसकी नींव रखने वाला ये मजदूर ही होता है। अर्थव्यवस्था की ये लोग जड़ होते हैं, फिर भी इनकी कदर करने में आखिर ये लोग क्यों कतराते हैं? अपने राज्य में काम करें तो मजदूर, दूसरे राज्य में जाके काम करें तो प्रवासी मजदूर। वाह, देखिए प्रवासी मजदूर को नाम सुनकर के, प्रवासी जो शब्द है उसको सुनकर के आपको क्या लगता है कि कहां का निवासी है, कौन से प्लेनेट से आ गया, कौन से ग्रह से आया हुआ है? तो यहां पर रीडिफाइन करने की थोड़ी सी जरूरत बन जाती है। आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन थोड़ा भरिएगा हैशटैग वन लगा करके। अभी कंट्रोवर्सी चल रही है, उसकी बातचीत कर लेते हैं। इन्हीं मजदूरों को लेकर के, इन्हीं प्रवासी मजदूरों को लेकर के Yogi Adityanath वर्सेस Priyanka Gandhi Vadra, ये दोनों मजदूरों की मदद करने का दंभ भर रहे हैं। अगेन I quote, दंभ कर रहे हैं। और असली मकसद तो साहब 2022 का चुनाव है।
मजदूर जो देश का सच्चा और अच्छा हीरो है, उनको ये लोग सिर्फ वोट बैंक की पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। कुछ आंकड़े बताऊंगा, हवाई फायर नहीं करता हूं कभी भी। 2001 और 2011 की अगर हम सेंसस रिपोर्ट को देखेंगे और तुलना करने की कोशिश करेंगे तो इस संख्या में बेहताशा वृद्धि हुई है, ग्रोथ हुई है। 2001 से 2011 के बीच में इनकी संख्या काफी तेज हुई है। 2001 में भारत के भीतर एक स्थान से दूसरे स्थान जाकर के काम करने वाले जो प्रवासी मजदूरों की संख्या जहां लगभग 30 करोड़ थी, वहीं 2011 में आकर के संख्या बढ़ जाती है 45 करोड़ के आसपास हो जाती है। अब ये संख्या अभी और ज्यादा बढ़ चुकी है। अब देखिए, ये विशाल आबादी का एक इमोशनल कम्युनिटी के रूप में चुनावी राजनीति की एक प्रभावी संख्या होकर के उभरती है। Uttar Pradesh, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों के चुनावों में इनकी जनसंख्या आगे भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। और साथ ही यूपी का जिक्र कर लेता हूं, आपको और कनेक्ट करने में आसानी हो जाएगी। 2022 के विधानसभा चुनाव के लिए ये जो वोटर्स हैं बड़े अहम साबित होने वाले हैं। जानकारी के मुताबिक जो अभी है कि यूपी में जो प्रवासी श्रमिक हैं और जो बाहर रहकर के जो काम अपने करने वाले जो वोटर की संख्या अगर लगाएं तो जो 1 करोड़ के आसपास हो जाती है। ये वोट आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए बेहद अहम साबित होने वाले। सारी राजनीति तो इसी को लेकर के है ना। Congress इनको छोड़ना चाहती है, मौका उसके लिए बन चुका है, और ना ही सपा ना बसपा नहीं छोड़ना चाहती है। ये ना एक वाइड टॉपिक है, लेकिन इसको बहुत ज्यादा मैं आपको ना छोटा करके समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जब मजदूर सौ किलोमीटर दूर था, अपने घर के लिए पैदल चल देता है, कहीं ट्रक में बैठकर चल देता है, रेल की पटरियों के सहारे इसी उम्मीद में चल रहा था कि आज नहीं तो कल सरकार की तरफ से कोई ना कोई सहायता, मदद या राहत तो मिल ही जाएगी। लेकिन रहा क्या, कुछ नहीं। उस समय अलग-अलग राज्यों की सरकारों ने मिडिल क्लास फैमिलीज के बच्चे जो Rajasthan के कोटा में जाकर के कोचिंग लेते हैं, उनको वापस लाने के लिए अलग-अलग राज्यों ने बसेस लगाना शुरू कर दिया और उन्हें बाकायदा अपने-अपने घर पहुंचाया। जब ये मामला विपक्ष ने उठाया तब जाकर के बसेस और श्रमिक ट्रेन इन मजदूरों के लिए चलाई गई। उससे पहले इनको पैदल चलने के लिए छोड़ दिया गया। और उसमें भी अभी आप देखेंगे श्रमिक ट्रेन चलती है तो किराया वसूला जाता है, जब आनंद विहार से लोग लाए जाते हैं तो पैसा लिया जाता है। जब ये बात लाइमलाइट में आई तो सरकार बैकफुट पर नजर आने लगी और किराया लेने की बात को लेकर सफाई देनी पड़ी। और जिन लोगों को नहीं पता Priyanka Gandhi vs Yogi Adityanath की कंट्रोवर्सी है क्या, वो भी थोड़ा सा समझ लीजिए। अब मजदूरों की ये हालत को देख करके मजदूरों के मुद्दे पर Congress की महासचिव Priyanka Gandhi Vadra ने Yogi Adityanath की सरकार के सामने 1000 बसों के जरिए प्रवासी मजदूर माइग्रेंट वर्कर को लाने का एक प्रपोजल रखा, प्रस्ताव रखा, जिस पर राज्य सरकार द्वारा इन बसों और ड्राइवरों की लिस्ट मांगी गई थी। अब लिस्ट को प्रोवाइड करा दिया गया। योगी सरकार का कहना है कि Congress का यह प्रस्ताव एक धोखा है, योगी सरकार ने दावा किया कि जो लिस्ट Congress ने उनको सौंपी है उसमें ऑटो रिक्शा, टू व्हीलर और माल ले जाने वाले अन्य वाहन के नंबर हैं, बसेस के नंबर नहीं हैं। आगे आंकड़ा यह भी दिया जाता है कि 460 बसेस इसमें फर्जी हैं, जिसमें से 297 कबाड़ा है। और यूपी सरकार यह कहकर के Congress की मंशा पर सवाल उठा रही है कि उसकी ओर से दी गई 1049 बसों की सूची में 31 ऑटोज हैं। Congress के कार्यकर्ता लखनऊ जाने के लिए करीब 600 बसों के साथ आगरा के पास के यूपी border पहुंचते हैं। उन्हें यूपी में नहीं घुसने दिया जाता, उनको वहीं रोक दिया जाता है, जिसके बाद दिन भर वहां तमाशा होता है, हंगामा होता है। मुख्य सचिव गृह अवनीश कुमार अवस्थी ने प्रियंका वाड्रा के निजी सचिव को एक पत्र लिखा और कहा कि सभी बसों को लखनऊ स्थित वृंदावन योजना सेक्टर 15 और 16 में पूर्वाहन 10 बजे लाकर के खड़ा करें। सभी बसों के चालकों के ड्राइविंग लाइसेंस होने चाहिए, परिचालक के परिचय पत्र होने चाहिए और बसों के फिटनेस प्रमाण पत्र जिला अधिकारी लखनऊ को भी सौंपना आपको होगा। अनुमति पत्र दे दिए जाएंगे, उसके बाद ये सारी जो प्रोसेस हो जाते हैं। अवनीश अवस्थी इस पत्र के बाद से ही यूपी के सियासत में दोनों दलों के बीच में चिट्ठी चिट्ठी वाला ना गेम चल रहा है। एक दूसरे को वो चिट्ठी लिखते हुए वो चिट्ठी लिखते हैं। और दिलचस्प बात तो यह है कि अब तक कुल 9 पत्र लिखे जा चुके हैं और नतीजा वही है ना भाई साहब, ढाक के तीन पात वाली। आप इनकी सारी बात मान लो, लेकिन पैदल चलता मजबूर मजदूर उन एम्बुलेंस, ट्रक और दूसरे वाहन में बैठने से मना कर देता कि नहीं हम तो बसेस में बैठेंगे, हमारे ईगो पे बात आ जाएगी क्योंकि बस का नाम लिया जा रहा है और ट्रक पे और ऑटो रिक्शा बैठाया जा रहा है। नहीं ना, ऐसा तो होता नहीं, या होता नहीं होता। यहां पर सरकार को ना मानवता के साथ काम किया जाना था, लेकिन नहीं, मानवता से काम करेंगे तो वोट बैंक पूरा शिफ्ट हो जाएगा और जो इन राजनीतिक गिद्धों को बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। अब मैं सेकंड साइड ऑफ कॉइन की बात कर लेते हैं। Priyanka Gandhi का बचाव आप लोग ये कह के कर सकते हैं कि Priyanka Gandhi Congress की महासचिव हैं, तो वो कैसे आखिर बसों की डिटेल को चेक करेंगे। लेकिन जो इन बसों को डिटेल की चेक करने वाला व्यक्ति है उनको चेक करने की जिम्मेदारी Priyanka Gandhi की तो बनती है। लेकिन आखिर क्या ऐसी वजह रही, Priyanka Gandhi एक ऐसी टीम को नहीं बना पाई जो योजनाबद्ध तरीके से आगे चलती रहे, जिसकी वजह से ये मजदूर आज भी पैदल चलने को मजबूर हुए हैं। साफ तौर पर यह जाहिर बात थी कि आप जो कदम उठा रहे हैं वह राजनीतिक होने वाला है, भले ही आपकी मंशा मानवता वाली हो। जाहिर तौर पर जो आप लिस्ट देंगे उसकी जांच होनी थी, चेकिंग होनी थी, क्योंकि यह मुद्दा मानवता से ज्यादा राजनीतिक होने वाला था। यह गड़बड़ी होने से बचा जाना चाहिए था, क्योंकि ये Rajasthan की सरकार नहीं है साहब, जो यूपी की बसेस कोटा आती है, छात्रों को ले जाती है, तब बसों की फिटनेस लाइसेंस बीमा के कागजों की मांग नहीं होती है, क्योंकि यूपी में आज हो रही है। बैकफुट पर आई Priyanka Gandhi ने एक चाल और चली। अगर यूपी सरकार चाहे तो बसों पर अपना स्टिकर लगा दें, अगर योगी सरकार चाहे तो बसों पर बीजेपी के स्टिकर लगा दे, बैनर लगा दें, लेकिन बसों से मजदूरों को उनके घर भेजे जाने की अनुमति दे दें। ऐसा करके Priyanka Gandhi ने डबल निशाने साधे हैं। Priyanka Gandhi मजदूरों की सहानुभूति लेने की कोशिश तो कर रही है और साथ ही दूसरी कौन सी डबल साइड है वो मैं आपका विश्लेषण नीचे जानना चाहूंगा। अगर मैं अपनी बात खत्म करूं और फाइनल बात कहूं तो यह बात बनती है कि राजनीतिक दलों का शुरू से यह रवैया रहा है कि किसी समस्या के समाधान के प्रति वो ऑन द रिकॉर्ड जो रवैया दिखाते हैं वो ऑफ द रिकॉर्ड या हकीकत में उसका ठीक उल्टा विचार रखते हैं। ini news india की जर्नलिज्म को सपोर्ट करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, मेंबरशिप ले सकते हैं, पेट्रियन मेंबर बनिए, यूट्यूब मेंबर बनिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार। खाते रहिए, पीते रहिए और सरकार की पॉलिसी की टटोलने वाली जो हरकतें हैं वो सिर्फ नहीं मिलेंगी। बाकी लोग तो सिर्फ पॉइंट को छू करके निकल जाते हैं, हम तो विश्लेषण करते हैं। चलिए मिलते हैं।